जय शिव शंभू। पिछली वीडियो में हमने देखा कि senior adviser of UN Habitat के डॉक्टर Markandey Rai ने हमें भारतीय किसान और कृषि के बारे में विस्तृत जानकारी दी और उससे जुड़े कई जानकारियों से हमको रूबरू कराया। आज की इस वीडियो में हम डॉक्टर Markandey Rai से हुई चर्चा का भाग दो पेश कर रहे हैं। बने रहिए हमारी इस वीडियो में डॉक्टर Markandey Rai जी के साथ श्री के के मिश्रा जी की एक चर्चा।
सर, आपने जैसा कि कहा कि जो कृषि विभाग है, जो योजनाएँ बनाता है, उसके कई प्रकार के विभाग होते हैं। बीज वाला अलग है, उर्वरक वाला अलग है, फल का अलग है, सब्जी का अलग है और मुख्य कृषि का अलग है। तो इन विभागों में आपस में तालमेल का अभाव रहता है।
जी।
और तालमेल के अभाव के चलते होता क्या है कि वास्तव में खेती किसानी की जो मौलिक ज़रूरतें हैं उसको पूरा करने के लिए फोकस्ड अटेंशन देने के बजाय, उस पर ध्यान केंद्रित करके उसके लिए एक नीति जो ठोस हो, कारगर हो, वो बनाने के बजाय केवल कॉस्मेटिक काम हो पाता है। और बल्कि यहाँ तक है कि जैसे शोध हुआ, प्रयोगशाला में किसी नई प्रकार की, नई प्रजाति के किसी बीज का विकास किया गया, वो फार्म तक नहीं पहुँच पाती है, खेत तक नहीं पहुँच पाती। इसके पीछे सर दो कारण हैं जहाँ तक मैं समझता हूँ। एक कारण तो ये है कि कृषक के पास इतनी सुविधा नहीं होती, उसके पास इतना आमदनी नहीं होती कि उस चीज़ को खरीद सके, क्योंकि प्रयोगशाला में तैयार की गई चीज़ अगर कम मात्रा में जाएगी तो अभी बहुत ही कीमती होगी, उसकी कीमत ज़्यादा होगी।
जी। जी।
और दूसरी वजह ये होती है कि सर कि सरकार की नीतियों में प्रयोगशाला में विकसित करने के लिए फोकस तो होता है, लेकिन वितरित करने पर फोकस उसका नहीं होता है। श्रीमन, मैं यह जानना चाहता हूँ कि सरकार की कई सारी इस प्रकार की नीतियाँ हैं जिसमें कि इस तरह की कमियाँ दिखाई पड़ती हैं। एक गैप है, गैप है प्रयोगशाला और खेती के बीच में, कि जो प्रयोगशाला में चीज़ तैयार की गई है, जो शोध किया गया, अनुसंधान किया गया, वो फार्म तक नहीं पहुंच पाता है। इसी को ध्यान में रखते हुए सर लैब टू फार्म सरकार ने नीति बनाई थी कि जो लेबोरेटरी में डेवलप किया जाए जो चीज़ें, चाहे मशीनरी हो, चाहे सीड हो, चाहे फर्टिलाइजर हो, उसको किसान तक कैसे पहुंचाया जाए, उसको कैसे अफोर्डेबल बनाया जाए, उसको दिया जाए।
जी।
सर, मैं यह जानना चाहता हूँ कि सरकार की और कौन सी नीतियाँ हैं जिसमें इस प्रकार की कमियाँ दिखाई देती हैं और उसको सरकार को नीति निर्धारण के स्तर पर कैसे एड्रेस करना चाहिए?
हमको लगता है कि जो सरकार की नीतियाँ हैं, नीतियाँ तो बहुत बनी हैं, उसका कार्यान कार्यान्वयन जो होता है उसमें कमियाँ हो जाती हैं।
सर
कार्यान्वयन में है ये है कि जो रिसर्च करता है, जो हमारे कृषि विकास केंद्र पर के वी के वी के जिसको कहते हैं, कृषि विकास केंद्र पर जो साइंटिस्ट हैं वो गाँव में जाएं।
के
हमारे यहाँ पढ़ाई का भी दोष है ये कि जो पढ़ाई होती है वो हमको शहरीकरण की तरफ ले जाती है। हम लोग इतने सुविधा परस्त कंपाउंड में, कैंपस में पढ़ाई करते हैं कि गांव में कीचड़ में, मिट्टी में जाने में परहेज करते हैं। तो जब तक कि हमारे जो साइंटिस्ट हैं किसी किसी भी का
विज्ञान।
विज्ञान केंद्र में, वो गाँव तक जाएंगे नहीं, वहाँ के सॉइल टेस्टिंग करा कर कौन सा पौधा, कौन सा फसल अच्छी होगी यहाँ के वातावरण में, यहाँ के जलवायु में, यहाँ की सिंचाई की सुविधाओं में, और उस किसान की क्षमता में भी कितना खर्च कर सकता है, रिसोर्सेज उसके पास क्या है। तो ये समग्र जब तक होलिस्टिक हम नहीं करेंगे तब तक हम लोग कृषि को बढ़ावा नहीं दे पाएंगे और कृषि की तरफ लोग जाएंगे भी नहीं। क्योंकि हमको लगता है कि आज के समय में पहले तो एक पढ़ाई करने के बाद विश्वविद्यालयों में और कॉलेजों में कोई खेती की तरफ नहीं जाना चाहता है। तो पढ़े लिखे लोग नहीं जाएंगे तो उन्नत बीज की बात, क्या-क्या पॉलिसी है सरकार की, क्या-क्या सुविधाएं मिल सकती हैं, इसके बारे में गरीब, अनपढ़ या जो ऐसे लोगों को छोड़ देंगे तो उनको नहीं पता होती है। उसके अलावा हम ये देखते हैं कि किस खेती से जब तक कि हमारा पेट नहीं भरेगा, जब तक हम अपने को पढ़ा नहीं सकते हैं, जब तक हम शादी ब्याह नहीं कर सकते हैं, जब तक कि हम किसी की चिकित्सा नहीं करा सकते हैं, तो खेती में जो यंग जनरेशन है वो नहीं जाएगा। उसके लिए भारत सरकार की शिक्षा नीति से लेकर के एग्रीकल्चर की नीति में सुधार ये होना चाहिए कि होलिस्टिक एग्रीकल्चर कैसे हो। होलिस्टिक एग्रीकल्चर का मतलब कि जबकि हम कृषि में कंपाउंड या यूनिफाइड एग्रीकल्चर नहीं करेंगे, जहाँ की फार्मिंग भी हो, जहाँ की पोल्ट्री भी हो, जहाँ गोटरी भी हो, जहाँ ज-, ज-, जहाँ, जहाँ की फिशरीज भी हो, और उसके साथ खेती करें जहाँ की जो हमको कुछ पैसे भी मिल सकें। अगर आमदनी उतनी हो जाए जितना कि बच्चे आकर आकर शहरों में काम करते हैं, बीस पच्चीस हज़ार रुपया कमाते हैं, उतनी उनकी आमदनी हम प्रूव कर दें कि एक दो एकड़ ज़मीन में वो आदमी इतना पैदा कर ले कि कम से कम पंद्रह बीस हज़ार रुपये की आमदनी हो जाए, तो कोई बच्चा अपना परिवार अपने माँ बाप को छोड़ के गाँव शहर में नहीं आना चाहेगा। लेकिन ये नहीं हो पाता है। इसके लिए हमको बहुत ज़रूरी है कि उनको ट्रेनिंग दें कि कैसे होलिस्टिक एग्रीकल्चर हो सकता है, कैसे यूनिफाइड एग्रीकल्चर हो सकता है, और उसमें हम लोग उनको प्रमोट करें। बल्कि पॉलिसी में कुछ अगर लोन भी देना पड़े तो लोन दें कि है पॉलिसी लेकिन इम्प्लीमेंट माने ग्रास रूट लेवल पर हो कि कोई छोटा किसान भी उसको इजीली पा सके कि कैसे अगर उसको अपने कृषि के साथ अगर चाहता है कि हम फार्मिंग करें, फार्मिंग के, के साथ साथ हम चाहते हैं कि डेयरी भी हम रखें, हम गोटरी भी चलाएं, हम पोल्ट्री फार्म भी रखें, हम फिशरीज भी करें, और ये फ्लावर का फ्लोरिकल्चर हम करें, कैसे हम पॉली हाउस बना सकेंगे। इसके लिए है पॉलिसी, लेकिन लोगों को नॉलेज तक नहीं है। हम लोग जब कुछ का काम करते हैं तो लखनऊ और बनारस तक तो बातें पहुंच जाती हैं, उसके बाद में गांवों तक नहीं पहुंच पाती हैं कि अगर हमको पॉली फार्म बना तो कौन टेक्निकल पर्सन है जो बना देगा, सब्सिडी क्या है किसान इसके लिए, कैसे हमको लोन मिलेगा। तो ये सब चीज़ों की जब तक हम लोग नॉलेज नहीं देंगे, जब तक कि हम लोग एक चौपाल नहीं करेंगे हर गांव में, और जहाँ कि हमारे साइंटिस्ट हैं, जो बीडीओ हैं, जो कि ब्लॉक के ऑफिसर हैं, डिस्ट्रिक्ट की, किसी ऑफिसर है, वो जाकर गांव में मिल करके बताएगा नहीं, इनकरेज नहीं करेगा, तब तक हमको लगता है कि समस्या समस्या ही रह जाएगी। और ये केवल किताबों में और पॉलिसी में और रिसर्च पेपर्स में और कुछ डॉक्यूमेंट में रह जाएंगे, न कि ज़मीन पर आ जाएगा। तो हम लोगों को पहले तो देखना है कि उन्नत बीज मिल जाए हर किसान को। सिंचाई के साधन की बहुत कमी है, कुछ स्टेट को छोड़ के, पंजाब को कुछ स्टेट को छोड़ दें तो हम लोग केवल रेन पर, वर्षा पर डिपेंड करते हैं। अगर वर्षा ख़राब हो गई तो हमारा फसल ख़राब हो गई, अगर कहीं के कहीं कहीं वर्षा ज़्यादा हो गई फसल बह गई। उसको कैसे रोका जाए, कैसे इसको माने किसान को बताया जाए कि कैसे इस समस्याओं से जूझे, और अगर हम लोग सिंचाई का साधन अगर उपलब्ध करा दें तो हमको लगता है कि, कि काफ़ी ज़्यादा बेहतरी हो सकती है किसानों की, और लोग अट्रैक्ट भी होंगे खेती करने जाने में।
किसान की उन्नति ही देश की उन्नति है। तफसील जाति आदिवासी प्राक्तन सैनिक कृषि विकास शिल्प केंद्र के सहयोगी आपको नई दिशाएं दिखाने आए हैं। आज के इस पॉडकास्ट के दूसरे भाग में हमने डॉक्टर Markandey Rai से जाने उनके कई सारे सुझाव और उनसे कृषि विकास और गांव विकास को लेकर चर्चा की। इसी पॉडकास्ट के क्रम में तीसरे भाग में आपसे जल्द मुलाकात होगी। जय शिव शंभू।